दोस्तों, पेट्रोल जो है काफ़ी ज़्यादा महंगा हो चुका है और सीएनजी व्हीकल जो है काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन चुके हैं पैसे बचाने के लिए। सो मार्केट के अंदर जो बहुत सारे पिकअप ट्रक और व्हीकल जो अवेलेबल है सीएनजी के अंदर, बट एक ही दिक्कत है कि ये जो पिकअप ट्रक्स है ना, मतलब अभी जो है आपको टाटा के अंदर भी जो है दो तीन पिकअप ट्रक्स मिलते हैं, जैसे कि वी टेन है, वी ट्वेंटी हो गया, वी थर्टी हो गया, वी फिफ्टी हो गया, ऐसे आपको चार पिकअप ट्रक की जो रेंज मिलती है। बट ये वाला जो वी ट्वेंटी है ना, आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं, क्योंकि ये एक बाई फ्यूल पिकअप ट्रक है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इस पिकअप ट्रक का जो पूरा ही एक वॉक अराउंड लेने वाले हैं, इसकी रेंज कितनी होगी, इसकी कीमत कितनी होगी, सारी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं इस शानदार पिकअप ट्रक को। तो यहाँ पे आप ये जो देख रहे हैं ये है टाटा इंट्रा पिकअप ट्रक, जो कि C N G plus petrol के अंदर आती है, बाई फ्यूल टेक्नोलॉजी के साथ आती है। ब्राउन कलर है, कलर भी आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार आपको यहाँ पे जो कलर मिलता है। उसके अलावा अगर आप लुक्स देखोगे ना तो आपको बहुत ही मॉडर्न लुक्स मिलती है। इंट्रा की यहाँ पे जो सामने के साइड में बैजिंग दी है, इंट्रा पिकअप ट्रक की वी ट्वेंटी की यहाँ पे जो बैजिंग दी है। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो ये जो फ्रंट ग्रिल्स है ना ये काफ़ी शानदार दी है, क्रोम में आपको ये पूरी मिलती है, बहुत ही प्रीमियम दिखती है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो हेलोजन हेडलैम्प जो दी गई है और ये है कंप्लीट इस पिकअप ट्रक की लुक। पीछे का जो डेक है ना वो आपको इसके अंदर 8.8 फीट्स का मिलता है। उसके अलावा लेंथ भी आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी है, 4.4 मीटर्स के अराउंड इसकी जो है ये लेंथ है और 2.4 मीटर्स के आसपास इसका जो ये व्हील बेस है। सीएनजी टैंक की अगर हम बात करें ना तो अराउंड 35 लीटर्स का, 35 टू 37 लीटर्स का आपको इसके अंदर जो सीएनजी टैंक मिलता है, जो कि आपको जो अराउंड मतलब बारह साढ़े बारह किलो का पड़ता है। और यहाँ पे आपको ये और दूसरी साइड में भी सेम जो है यहाँ पे इसके अंदर जो है टैंक लगा हुआ है। बाकी तो आप इसको पीछे से भी देख पाओगे कुछ इस तरह से दिखता है। बाहर से एक बार मैं आपको जो पूरी मतलब इसकी जो चीज़ें दिखा देता हूँ, उसके बाद हम इसके जो अंदर चले गए। स्पेयर व्हील भी आप देख सकते हैं 14 इंच का मतलब 14 इंच का आपको इसके अंदर जो ये व्हील मिलता है। पीछे भी आप देख सकते हैं इंट्रा की मस्त यहाँ पे जो बैजिंग की है और यहाँ पे जो टाटा का लोगो दिया गया है। यहाँ पे जो तीन पार्किंग सेंसर्स लगे हैं पीछे के साइड में, जो कि आपको सेफ्टी के अंदर जो काफ़ी काम में आने वाले हैं। यहाँ पे आपको जो हेलोजन टेल लैम्प्स मिलते हैं। ये जो पीछे का जो पार्ट है ये आप कुछ इस तरह से जो खोल पाओगे। सो नॉर्मली आपको पता होगा उस तरह का ही आपको यहाँ पे जो ये पार्ट मिलता है। और ये जो पिकअप ट्रक है ना, ये आप काफ़ी सारी चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कैरियर है ये आपको जो काफ़ी ज़्यादा बड़ा मिलता है, तो आप इसके अंदर जो दूध वगैरह लेके जा सकते हैं, सब्ज़ी वगैरह लेके जा सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो बहुत काम की चीज़ है, बहुत बड़ा आपको यहाँ पे जो इसका पूरा जो है कैरियर मिलता है, जिसको हम कार्गो भी बोलते हैं। तो काफ़ी बड़ा कार्गो यहाँ पे जो दिया गया है। दूसरी साइड से भी आप इसको देख सकते हैं, दूसरी साइड से भी आपको जो एक सीएनजी का टैंक दिख रहा होगा। तो दोनों मिलके आपको जो ये thirty five thirty seven litres का जो है टैंक मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे आप जो ये इसके व्हील्स भी देख सकते हैं, 14 इंच के यहाँ पे आपको जो व्हील्स दिए गए हैं। और पीछे यहाँ पे जो ये स्नॉर्कल जैसी एक चीज़ दी है, जो कि आपका जो एयर इंटेक है वो करेगी। और कंप्लीट आप इसकी जो लुक देख सकते हैं। वैसे इसका जो इंजन है ना वो आपको 1.2 लीटर का मिलता है, जो कि यहाँ पे प्लेस किया है ड्राइवर सीट के नीचे। तो यहाँ पे आप देखोगे ये है कुछ इसका इंटीरियर। मैं आपको इसका जो एक बार इंटीरियर भी दिखा देता हूँ। तो कंप्लीट यहाँ पे जो चीज़ें दी है ना वो आप देख सकते हैं। टाटा की यहाँ पे जो ये डोर के अंदर भी बैचिंग की है। देन यहाँ पे ये है डोर ओपनिंग का नॉब, यहाँ पे ये है विंडोज़ खोलने के लिए बंद करने के लिए आपको जो यहाँ पे एक नॉब मिलता है। बॉटल होल्डर यहाँ पे एक दिया है।
इंटीरियर अगर आप देखोगे तो ड्राइवर प्लस वन ऐसे आपको जो है सीटिंग अरेंजमेंट मिलती है। यहाँ पे एक ड्राइवर बैठेगा और यहाँ पे एक दूसरा आपका जो साथी बैठेगा, जो कि आपकी वाइफ भी हो सकती है, आपका काम करने वाला बंदा भी हो सकता है। और ये है कुछ इसका इंटीरियर, जहाँ पे आपको जो ये फोर स्पोक स्टेयरिंग मिलता है। की की अगर हम बात करें ना तो चाबी यहाँ पे लगी है, तो सिंपल सी आपको इसकी चाबी मिलती है कुछ इस तरह की। चालू अगर मैं आपको एक बार करके दिखाऊँ ना, सो सो ये चालू हो चुके हैं हमारी पिकअप ट्रक। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है कुछ इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जहाँ पे आपको डिजिटल यहाँ पे जो स्पीड दिखेगी कितनी स्पीड है। उसके अलावा यहाँ पे आपका सीएनजी कितना है, पेट्रोल कितना है, वो आपको यहाँ पे दिखेगा। केबिन काफ़ी मस्त है, आपको काफ़ी अच्छे लेवल का, मतलब जो कार्स के अंदर जो केबिन आता है ना उस क्वालिटी का आपको यहाँ पे जो केबिन मिलता है और बहुत ही अच्छा लगता है ये देखने में। उसके अलावा यहाँ पे डैशबोर्ड के ऊपर आपको जो ये एक ट्वेल्व वोल्ट का जो डॉक मिलता है, जहाँ से आप अपना फ़ोन जो है चार्ज कर पाओगे। यहाँ पे एक स्टोरेज बॉक्स दिया है जो कि आप लॉक कर सकते हैं। तो एक बार मैं इसको बंद कर देता हूँ गाड़ी को। यहाँ पे एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह से आप इसको जो खोल सकते हैं, लॉक कर सकते हैं। तो आपकी जो महंगी चीज़ें रहेगी ना, आपके जेवरात वगैरह, आप इसके अंदर जो है रख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखना ये है इसका ट्रांसमिशन। यहाँ पे आपको जो इसका फाइव स्पीड जो है गियर बॉक्स मिलता है, जो कि डैशबोर्ड के ऊपर ही दिया है। तो जब भी आप इसको जो चलाते हो ना तो आप यहाँ से जो है इजीली इसको जो है गियर बदल सकते हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ है ये और एक नई चीज़ आपको यहाँ पे जो देखने को मिलती है। उसके अलावा ये जो स्टेयरिंग है ना, ये फिर से एक बार मुझे गाड़ी को स्टार्ट करना पड़ेगा। ये जो स्टेयरिंग है ना, ये आपको काफ़ी स्मूथ मिलता है गाइस। तो यहाँ पे एक बार आप स्टेयरिंग देखना है यार, ये जो स्टेयरिंग है ना, ये अपने आप से जो ये फिर से आइडल पोजीशन पे आने की कोशिश करता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं इसको कितना भी घुमा लूँ, ये अपने आप से घूम के वापस से जो ये यही पोजीशन पे आ जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये कुछ बटन्स दिए हैं। यहाँ पे आपको एक बटन मिलता है जिससे आप सीएनजी और पेट्रोल के अंदर जो है स्विच कर सकते हैं। अभी मैंने इसको स्विच कर दिया, अभी सीएनजी बंद हो गया, अब ये गाड़ी पेट्रोल पे चलेगी। तो ऐसा आपको यहाँ पे एक सेपरेटली बटन भी मिलता है जिससे आप जो ये चीज़ कर पाओगे। बाकी तो गाइज़ यहाँ पे इसका हैंड ब्रेक दिया है, यहाँ पे आप ये बीच में आर्मरेस्ट वगैरह जैसी चीज़ देख सकते हैं। यहाँ पे भी आपका थोड़ा सा जो है सामान वगैरह बैठ सकता है। और यहाँ पे आपको वॉक थ्रू केबिन मिलता है। जब मतलब आप दीवार से टेक के जो यहाँ पे गाड़ी लगाते हैं ना, यहाँ पे जगह कम रहती है, तो आप ये वाले दरवाजे से भी जो है बाहर निकल सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ से जो ये बाहर निकलना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट यहाँ पे आपको खाली जगह मिलती है, यहाँ पे कुछ भी बीच में नहीं दिया है। उसके अलावा यहाँ पे एक फायर एक्सटिंग्विशर दिया है। तो आजकल मतलब जो है काफ़ी सारी गाड़ियों में आग भी लगती है, तो इसके लिए सेफ्टी के लिए आपको ये भी चीज़ यहाँ पे मिलती है। सीट्स आप देख सकते हैं, लेदर के आपको सीट्स मिलते हैं। यहाँ पे भी जो लेदर लगा हुआ है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लेदर है। और यहाँ पे आप जो ये लाइट भी देख सकते हैं ड्राइवर के लिए, यहाँ पे जो ये एक वाइज़र भी दिया है। तो ये कुछ आपको चीज़ें यहाँ पे मिलती है। एटी की आपको इसके अंदर जो ये स्पीड लिमिट मिलेगी।
उसके अलावा केबिन काफ़ी शानदार है। यहाँ पे जो ये लाइट्स के कंट्रोल दिए हैं, यहाँ पे जो है वाइपर के कंट्रोल्स दिए हैं, दो वाइपर आपको इस गाड़ी के अंदर सामने की तरफ मिलते हैं। उसके अलावा अगर हम गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की भी बात करें ना गाइस, तो आपको 175 मतलब 175 mm का जो इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है सिटी के हिसाब से। और यही कुछ आपको जो है सारी चीज़ें मिलती है इस पिकअप ट्रक के अंदर। बेस्ट चीज़ क्या है कि आपको इसके अंदर जो है सीएनजी प्लस Petrol का जो ऑप्शन मिलता है, तो वो एक चीज़ आपको बहुत बढ़िया मिलती है इस गाड़ी के अंदर। और बाकी लुक्स तो काफ़ी अच्छे हैं, इंटीरियर काफ़ी अच्छा है और प्राइस के हिसाब से काफ़ी एक अच्छी आप इसको जो पिकअप ट्रक बोल सकते हैं, बेस्ट आप इसको जो पिकअप ट्रक बोल सकते हैं। सो ज़रूर से अगर आपको कोई पिकअप ट्रक लेनी है तो आप इस गाड़ी को जो है देख सकते हैं आपके नियरेस्ट टाटा मोटर्स के शोरूम के अंदर जाके। बाकी तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको प्राइसिंग वगैरह देखनी होगी तो मैं वीडियो के नीचे डाल दूंगा। उसके अलावा मैं स्क्रीन के ऊपर भी यहाँ पे डाल रहा हूँ कि इसकी जो प्राइसिंग है वो क्या है। और बाकी तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वाली इसी अमेजिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।